नमस्कार दोस्तों, welcome back to YouTube channel, welcome back to another episode. आज हम देखेंगे जब आप Google Pay के अंदर बैंक ऐड करते हैं तो जो कोई भी इशू आता है उसका समाधान कैसे निकाले। इस वीडियो में हर एक इशू जब आप बैंक ऐड करते हैं Google Pay के अंदर तो उसे कैसे रिजोल्व करें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Before that do subscribe channel and watch till the end. Let's start the video. दोस्तों आप जानते हैं कि Google Pay is one of the best app for doing digital payment. अब यहाँ पर Google Pay के अंदर वॉलेट कंसेप्ट नहीं है, इसलिए आपको कोई ना कोई बैंक आप Google Pay के अंदर ऐड करना होगा जिससे आपका पैसा डायरेक्टली फ्रॉम बैंक ट्रांसफर होगा जब आप परचेस या शॉपिंग करते हैं। तो यहाँ पर जब आप बैंक ऐड करते हैं Google Pay के अंदर तो थोड़ा चीजें आपको ध्यान पर रखना होगा जिसे फॉलो करने से आपको 3-4 इश्यूज ऐसे रिसोल्व हो जाओगे। चलिए शुरू करते हैं वन बाय वन। पहला पॉइंट है कि जो मोबाइल नंबर आप अपने बैंक से लिंक किया है वही मोबाइल नंबर आप अपने मोबाइल पर डालें जहां पर आप Google Pay यूज करते हैं। यह है पहला point, this very important. Second point कि जो मोबाइल नंबर का सिम आपने डाला है Google Pay डिवाइस के अंदर उसे सेट करें as default for sending SMS। मतलब जो मोबाइल नंबर आपने बैंक से लिंक किया है उसे सेट कर दे अपने मोबाइल के अंदर as default for sending SMS, क्योंकि जब आप बैंक ऐड करते हैं Google Pay के अंदर तो वहां पर Google Pay इस मोबाइल नंबर से SMS send करेगा फॉर verification. अगर आप डिफॉल्ट करके सेट नहीं किया तो वहां पर SMS verification नहीं होगा, आपका बैंक Google Pay के अंदर ऐड नहीं होगा, क्योंकि Google Pay सेंड करता है SMS from the mobile number which is linked to bank. तो यहां पर SMS send करने के लिए आपको ध्यान में रखना चाहिए कि उस सिम के अंदर जो बैंक से लिंक्ड है मिनिमम बैलेंस होना चाहिए ताकि SMS Google Pay send कर सके। अगर मिनिमम बैलेंस नहीं है तो वहां पर भी फेलियर हो जाएगा, आप सही तरीके से बैंक ऐड नहीं कर पाओगे। और भी कुछ चीजें हैं जिसे आपको ध्यान पर रखना चाहिए। उससे पहले इन तीनों को आपको अच्छी तरह से वेरीफाई कर रहे कि ये सब वर्किंग है, ये सब आप फॉलो कर रहे हैं। चलिए चलते Google Pay के अंदर और ऐड करते हैं एक बैंक फ्रॉम Google Pay. अगर आप Google Pay ओपन करते हैं तो वहां पर प्रोफाइल के अंदर सेटिंग्स आता है। इस सेटिंग्स ओपन करते ही आपको मिलेगा पेमेंट मेथड्स। पेमेंट मेथड्स के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कि भी बैंक आपने लिंक किया है वो यहाँ पर डिस्प्ले होगा। अगर आप नया बैंक ऐड करना चाहते हैं तो क्लिक करें link add bank account. Add bank account को क्लिक करते ही आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कौन सा बैंक आप ऐड करना चाहते हैं। यहाँ पर मैं ऐड करता हूं इंडसइंड बैंक को। इंडसइंड बैंक को आपने क्लिक किया तो ही कंफर्मेशन आएगा कि जो मोबाइल नंबर आपने इंडसइंड बैंक से लिंक किया है उसे सेट कर दे as default for sending SMS। अगर आप प्रेस करते हैं ओके तो वहां पर ऑटोमेटिक बाकी सब प्रोसेस हो जाएगा। फाइनली आपका बैंक भी Google Pay के अंदर ऐड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। उसके बाद अगले स्क्रीन पर आपको यूपीआई पिन सेट करना होगा। अगर आपने ऑलरेडी सेट कर दिया है तो जस्ट कंफर्म भी कर सकते हैं। अगर आप नया यूपीआई पिन क्रिएट कर रहे हैं तो आप अपने कार्ड डिटेल्स प्रोवाइड करके यूपीआई पिन डाल सकते हैं। मगर कभी कभी जब आप बैंक ऐड करते हैं Google Pay अंदर तो वहां पर भी इश्यू आ जाता है। जो 3 पॉइंट मैंने पहले बताया था वो सब करने के बाद भी इश्यूज आता है, क्योंकि जो बैंक आपने ऐड किया है उसका सर्वर पे भी डिपेंड करता है, उसका स्टेटस क्या है और पीक टाइम पर कैसे रिस्पॉन्ड करता है। For example one of the famous bank, most used bank in India, उसका पीक टाइम पर जो रिस्पॉन्ड करने का तरीका है वो इतना बेहतर नहीं है। With my experience I am saying, यहाँ पर बैंक का जो सर्वर है उसे मैक्सिमम टू मैक्सिमम डिपेंड करेगा। आप जब बैंक ऐड करते हैं तो अगर आपको एरर आता है कि bank is not responding, please try again later, यहाँ पर ध्यान पर रखिए जो बैंक आपने ऐड किया है आप रिसर्च करें कि उसका पीक टाइम पर रिस्पॉन्ड करने का कंडीशन कैसा है, स्टेटस कैसा है, उसके बाद ही आप उसे चुने। क्योंकि बैंक का सर्वर से रिलेटेड एक मेन इश्यू है Google Pay के अंदर इस Payment is Processing. जब आप पेमेंट करते हैं, कोई बैंक चुना है, पेमेंट किया और इश्यू आया कि ये दिखा रहा है Payment is Processing और 10 to 15 minutes ऐसे चला जाएगा, कोई रिस्पॉन्ड नहीं आता है, उससे आप वो ट्रांजैक्शन कैंसिल भी नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर बैंक का सर्विस बहुत ही मैटर करता है। अगर आप पीक टाइम पर या किसी टाइम पर रिस्पॉन्ड अच्छी तरह से नहीं किया तो आपको इश्यू मिल सकता है payment is processing. For example मैं एक कोडस बताता हूँ, जब आप अमेज़न से परचेस करते हैं और चुनते हैं कि cash on delivery या पे ऑन डिलीवरी, और डिलीवरी बॉय आता है और वहां पर डिलीवरी बॉय के सामने आपने चुना है पे यूजिंग यूपीआई, आपने चुना है Google Pay, यहाँ पर आपको अगर मिलता है इश्यू Payment is Processing. हाँ, यहाँ पर अमेज़न का एक तौर है कि एक फिक्स्ड टाइम होता है अमेज़न पर, उसके बाद अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो उतना अमाउंट ऑटोमेटिक रिफंड हो जाएगा अगर वो सक्सेस होता है Google Pay के साथ। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में हमने देखा जब आप बैंक ऐड करते हैं Google Pay के अंदर तो इश्यूज आते हैं, उसे कैसे रिसोल्व करें। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें एंड do subscribe channel. अगर आपको कुछ डाउट है तो write comment section. Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।